तो यहाँ पे होती है हमारी मैजिक स्क्वाड और ईवोस के बीच में फाइट स्टार्ट। तो अगर ईवोस के प्लेयर्स की पोजीशन देखेंगे तो दो प्लेयर्स अलग घर पे और दो बंदे अलग घर पे यहाँ पे हैं और हमारी टीम एम जी स्क्वाड यहाँ पे पूरी नीचे साइड है, दो प्लेयर घर के बहुत पास में है, बट यहाँ इनके पीछे भी बंदे हैं ईवोस के, जिसकी वजह से रश नहीं किया जा रहा है, ठीक ना। तो अभी के टाइम पे दो प्लेयर हमारे ईवोस के घर के ऊपर हैं और दो प्लेयर अलग कंपाउंड में हैं। तो मतलब जो ये अलग घर पे हैं वो लोग उनको बिल्कुल भी कवर नहीं दे सकते, क्योंकि ये फाइट घर के अंदर होने वाली है। तो घर के अंदर आप घर के बाहर से कवर देना लगभग इम्पॉसिबल होता है। तो अभी ये फाइट को आगे बढ़ाते हैं, तो फाइट आगे चलती है यहाँ पे। तो फाइट आगे चलते चलते यहाँ पे एम जी स्क्वाड जो होती है वो पूरी घर पे आ जाती है, यानी उसके चारों बंदे जो हमारे घर जिस पे ईवोस के दो बंदे ऊपर चढ़े हैं उसके नीचे इनके तीन बंदे आ चुके हैं। बट पीछे से यहाँ पे 3rd party हो रही है और एक नई टीम आई है जो एम जी स्क्वाड के स्नाइपर्स को डैमेज देती है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्लेयर डैमेज हो जाता है और यहाँ पे हमारे मौसी ने उसका किल सिक्योर कर दिया। तो यहाँ पे जो मौसी का रोल है यहाँ पे बहुत अलग होने वाला है, क्योंकि स्नाइपर है तो स्नाइपर को नॉक निकालने के साथ साथ टीम की लोकेशन को भी देखना है। तो यहाँ पे जैस एकेडमी आगे बढ़ रही है और यहाँ पे हमारे मौसी ने वहाँ से स्पॉट कर दिया कि एक नई टीम आ गई है। तो यहाँ पे प्लेयर्स को कॉल दिया जाता है और सभी प्लेयर्स देखे ईवोस के हमारे पीछे आ रहे हैं धीरे धीरे। यहाँ पे ऑलरेडी भी पीछे आ रहे हैं, बट यहाँ पे ऑलरेडी ग्रेनेड से यहाँ पे नॉक हो जाते हैं, बट रश नहीं किया जाता क्योंकि जैस एकेडमी को भी पता है कि यहाँ पे दो टीम्स होने वाली है और अगर जिस भी दो टीम की फाइट होगी यहाँ पे थर्ड टीम वहाँ पे फ़ायदा उठाएगी। तो अभी दोनों टीम की तरफ से नेडिंग की जा रही है और नॉक निकालने की कोशिश की जा रही है। वहीं पे मैजिक स्क्वाड पूरी घर के ऊपर चढ़ गई है, वो भी यही चाहती है कि जैस एकेडमी और ईवोस की फाइट हो जाए, जिसकी वजह से हम 3rd party का फ़ायदा उठा सकें। तो अभी फाइट चालू हो रही है और यहाँ पे हमारे ईवोस के प्लेयर्स नीचे से फ्लैंक करने का ट्राई कर रहे हैं, बट ये फ्लैंक थोड़ा सा गलत हो सकता था उनकी तरफ से, क्योंकि घर के ऊपर से यहाँ पे बंदे इजी इनको नॉक कर सकते थे। तो यहाँ पे रिच के कवर में थे, लेकिन जब उनको पता चला कि जो प्लेयर्स हैं वो घर के ऊपर आने वाले हैं, ऊपर ही हैं मतलब, तो वो लोग वहाँ से फिर से अपने ही कंपाउंड में वापस चले जाते हैं। और अभी भी दोनों टीम्स की तरफ से नेडिंग चल रही है। तो यहाँ पे हमारे ईवोस के प्लेयर्स अपनी जगह पे वापस जा रहे हैं, ऑलरेडी फिर यहाँ पे नीचे अभी हैं और वो भी धीरे धीरे अपने कंपाउंड के चल रहे हैं। और यहाँ पे इधर दोनों टीम की फाइट चल रही है, एम जी स्क्वाड और जैस एकेडमी की। तो यहाँ पे नेडिंग की जा रही है और यहाँ पे नॉक करने का ट्राई किया जा रहा है, एंटी मटेरियल्स लॉन्चर का उपयोग किया जा रहा है, नेट्स का उपयोग किया जा रहा है। घर के ऊपर यहाँ पे नेट किया जा रहा है जैस एकेडमी के द्वारा, बट एम जी स्क्वाड भी बहुत चालाक है और यहाँ पे ग्लूवाल से उस जगह को ब्लॉक कर दिया जा रहा है जहाँ से नेट्स आ सकते हैं। तो यहाँ पे जब नेट फेंका जा रहा है तो वो बंदा उस साइड कवर ले लेता है, बट यहाँ पे ईवोस वालों ने यहाँ पे फ़ायदा उठाया और दूसरे साइड से यहाँ पे जोइना का नेट आता है और यहाँ पे दो प्लेयर्स नॉक हो जाते हैं जोइना की तरफ से। तो यहाँ पे घर के ऊपर दो प्लेयर्स नॉक हो गए और यहाँ पे जोइना ने बहुत बढ़िया फ़ायदा उठाया इस चीज़ का। दोनों साइड से नेडिंग हुई, जिसकी वजह से यहाँ पे हमारी एम जी स्क्वाड पूरी तरह से फंस जाती है। और यहाँ पे हमारे मोसी जो कि स्नाइपर के रोल पे खेल रहे थे, ये घर के अंदर घुस जाते हैं, बट घर के अंदर स्नाइपिंग करना भाई बहुत मुश्किल है। तो यहाँ पे अभी जब ऐसी सिचुएशन होती है तो जो टीम घर के बाहर रहती है उनको बहुत प्लस पॉइंट रहता है, घर के अंदर वाली टीम बहुत ज़्यादा डिसएडवांटेज में आती है क्योंकि उनको सही से लोकेशन नहीं रिवील हो पाती। तो यहाँ पे हमारी जैस एकेडमी के भी तीन प्लेयर बचे और हमारी ईवोस की पूरी लाइनअप बची हुई। तो यहाँ पे ईवोस पे अगर अभी ईवोस रश करेगी तो ईजी इस फाइट को निकाल सकती है, बट यहाँ पे अभी थोड़ा सा वेट किया जा रहा है हमारी ईवोस की तरफ से, क्योंकि पीछे से एक नई टीम आ गई है और यहाँ पे जोइना ने उस टीम के भी एक प्लेयर को सिक्योर कर दिया। अब मतलब पीछे वाली टीम जो है वो पीछे हो जाएगी क्योंकि उनको लगेगा कि सामने पूरी स्क्वाड होने वाली है। तो यहाँ पे Jais academy versus Evos Phoenix चल रहा है। तो यहाँ पे एक प्लेयर गाड़ी लेकर निकलने का ट्राई कर रहा है जैस एकेडमी का, क्योंकि उनको पता है कि यहाँ पे हमारी टीम डिसएडवांटेज में आ सकती है। और यहाँ पे ईवोस ने रश करके जैस एकेडमी को पूरी लाइनअप को मार दिया, बस एक बंदा जो कि गाड़ी लेकर निकल चुका है। तो आप समझ सकते हैं कि ये फाइट्स कैसे लेती है। यहाँ पे स्नाइपर्स का रोल बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अलग होता है। यहाँ पे हमारे स्नाइपर को रोल फर्स्ट नॉक निकालने के साथ यहाँ पे स्नाइपर का काम ये भी रहता है कि अगर कोई टीम थर्ड पार्टी करती है तो उसको भी स्पॉट करना और प्रॉपर कॉल्स देकर अपने प्लेयर्स को वापस बुलाना। अगर वहाँ पे यहाँ पे हमारे मौसी जैस एकेडमी को स्पॉट करके अपने टीम्स को वापस नहीं बुलाते तो यहाँ पे हमारी ईवोस और एमजी स्क्वाड की फाइट हो जाती है और यहाँ पे जैस एकेडमी ईजी किल्स निकालती है थर्ड पार्टी में। तो यहाँ पे आप नेडिंग का रोल भी देखें कि किस तरह से यहाँ पे हमारी जोइना ने एमजी स्क्वाड को पूरी तरह से तबाह कर दिया। वहाँ पे दो नॉक्स निकाले उन्होंने घर के ऊपर, जिसकी वजह से वो फाइट इन्होंने बहुत बड़ी एडवांटेज से जीते। तो ऐसे अगर आप भी फाइट्स लेते हैं टूर्नामेंट्स में तो ईजी आप फाइट्स को जीत सकते हैं। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना।